चौरई में रामसेवक परिवार द्वारा आयोजित श्री राम कथा के दूसरे दिन कुमति सुमति के प्रसंग साथ corona काल की रखी गई बात। चौरई नगर के मानस भवन में आयोजित राम कथा के दूसरे दिन गुरुवार की दोपहर तीन बजे से कथावाचक अखिलेश रामायण जी द्वारा संगीतमय श्री राम कथा का शुभारंभ करते हुए रामचरित मानस में कुमति सुमति के प्रसंग का वर्णन करते हुए वर्तमान में चल रहे corona काल की बात करते हुए शीघ्र हरण के लिए प्रभु श्री राम से प्रार्थना वैसे समय में कथा के श्रावण के लिए विशेष सौभाग्य की बात कही गई। रामचरित मानस कथा का श्रवण करने के लिए चौरई से राम भक्तगण अधिक से अधिक संख्या में उपस्थित हुए और रामचरित मानस का श्रवण किया। कथावाचक अखिलेश रामायणी ने बताया कि जो व्यक्ति रामचरित मानस कथा सुनता है, प्रभु श्री राम जी उनके सुख दुख में साथ होते हैं और श्री राम जी की उनकी रक्षा करते हैं। रामायणी जी ने कथा का सार बताते हुए आगे बताया कि राम से बड़ा ना कोई, अर्थात हम सभी को राम जी के भजन कीर्तन करते रहना चाहिए। वह दयालु है, सभी पर दया करते हैं। इस दौरान चौरई रामसेवक परिवार नगर के गणमान्य नागरिक, बुजुर्ग एवं महिलाएं उपस्थित रहे। BCN news के लिए चौराहे से संवाददाता राजेश्वरी की रिपोर्ट।